नमस्कार दोस्तों, Steady IQ पर आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है Steady IQ की इस वीडियो में हम आपके साथ चर्चा करने वाले हैं Hydroponics के बारे में Hydroponics modern agriculture की एक बहुत ही बहतरीन और बहुत ही technical technique है जो की आजकल बहुत जादा चर्चा में है और काफी सारे लोग हैं जो इसको अपना भी रहे हैं इसमें हम बात करेंगे Hydroponics क्या होता है Also इसकी क्या-क्या techniques हैं यानि कि इसको करने के कई सारे तरीकें हैं उनके बारे में भी हम बात करेंगे And also हम बहुत ही interesting discussion करेंगे इसके इतिहास के बारे में यानि कि सबसे पहली बार दुनिया में Hydroponics कब शुरू हुआ कौन से जो civilizations थी इन्होंने इसके उपर काम करना शुरू किया And आज की date में ये किस level तक पहुँच चुका है और अंत में हम discuss करेंगे इसकी advantages और इसकी disadvantages क्या-क्या होती है चलिए start करते हैं मेरे साथ मेरा नाम है अनिरुद यदि आप लोग इस lecture की PDF को download करना चाहते हैं तो मेरे telegram channel से कर सकते हैं इसके इलावा social media पे भी आप मेरे साथ जोड़ सकते हैं Study IQ आप को download जरूर करें संद Google Play Store और app के आपकी UPSC की तयारी को आसान करने के लिए हमने कई सारे courses launch किये हैं यदि आप 2021 के prelims की तयारी कर रहे हैं तो past prelims discussion के नाम से course को जरूर भाई कीज़ेगा इसमें हमने पिछले 10 साल के papers को discuss किया है All right So, एक चीज I think हम सभी बच्चों को मालूम है और ये चीज हम काफी समय से पढ़ते आए हैं Ever since our school हमने देखा है कि Plants जो grow करते हैं They grow through a process called as photosynthesis और photosynthesis में जो important components होते हैं वो होता है sunlight होती है chlorophyll और ये जो sunlight और chlorophyll है ये basically carbon dioxide और water को convert करती है glucose और oxygen में इसकी बड़ी लंबी सी reaction होती है जो I think सभी को याद भी होगी Now, इसमें जो पानी आता है और जो nutrients आते हैं plant के पास वो कहां से आते हैं? वो आते हैं soil से यानि की मिट्टी से ये जो पानी और nutrients देने का काम soil करता है इस चीज को replace भी किया जा सकता है यानि की हम soil की जगा कुछ और चीज भी इस्तिमाल कर सकते हैं और इसी idea से basically start हुआ था hydroponics का idea खेर जो normal plants है जो की आज कल हम देखते हैं जो हमारे बड़े बड़े खेत हैं इंडिया में या फिर दुनिया भर में ये basically soil के उपर rely करते हैं मिट्टी से इनको अपने plant plant को nutrients और पानी मिलता है आप यहां पर देख सकते हैं किस तरीके से एक normal plant grow कर रहा है ये आपको सूरज से मिली light energy ठीक है और आपका carbon dioxide जो है ये convert हो गया oxygen में और glucose में और नीचे जो soil था इसने root में से आपको पानी और minerals यानि की nutrients देने का काम पूरा कर दिया जिसके तरू आपका plant जो है वो nurture हो रहा है और बढ़ रहा है लेकिन hydroponics के इसमें ऐसा नहीं होता अगर briefly बात करें तो hydroponics में आपका जो पानी और nutrients प्रोवाइड करने वाला soil था उसको हमने एक विकल्प से change कर दिया और इसी लिए इसको कभी कबार उगा दिया जैसा कि आप इस image में देख सकते हैं ये बिलकुल एक representative image है जिसमें कि आपके plants उग रही है निकल नीचे देखे कोई मिट्टी नहीं है ये छोटा सा एक इसका ये बना हुआ है और यहाँ पर भी ये बना हुआ है और roots जो है ये नीचे पानी में ही उग रही है लेकिन कोई मिट्टी नहीं है अगर आप यहाँ पे देखते हैं तो यहाँ पे जो आपकी roots थी जो traditional cultivation है ये completely मिट्टी में जाती है लेकिन hydroponics case में ऐसा नहीं होता है लेकिन उसके बावजुद भी आपके उपर plants अच्छे खासे उग रहे हैं This is what is hydroponics लेकिन ये केवल हमने briefly बात की है इसके बारे में हम detail में बात करेंगे इसकी क्या क्या तकनीके होती है लेकिन उसके पहले इसके इतिहास को जानना बहुत ही important है और बहुत ही interesting भी है ऐसा नहीं है कि hydroponics ये आज कल में ही शुरू हुआ है या फिर पिछले 58 साल में ही शुरू हुआ है hydroponics कई सारी ancient civilization से चलता आया है और आज की date में इसके चलते कई सारे high value products हैं जो की आप hydroponics में उगा पा रहे हैं सबसे पहली बार जब hydroponics शुरू हुआ था तो असल में I am sure आपने सुना होगा Babylonian Empire के बारे में जो present day, modern day Iraq के पास आपको देखने को मिलता है ancient city of Babylon वहाँ पे सबसे पहली बार आपको hydroponics देखने को मिला था Babylon के बहुती famous hanging gardens थे और इन hanging gardens को ancient world के साथ अजूबों में से भी एक माना जाता है जो हमारे पास accounts है उसके माध्यम से बनाई गई है और इस image में ऐसा कुछ माना जाता है कि ये एक hanging gardens इस तरीके से बने होंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरीके से चीजे नीचे को आ रही है तो इसकी root यहाँ पर है ठीक है, लेकिन ये plant नीचे को बेबी लॉन के empire में आपको देखने को मिलता है ये माना जाता है कि ये बहुत ही elaborate hydroponic system था असल में जिसमें आप क्या कर रहे थे जो आपका पानी था, which was very rich in oxygen and nutrients, उसको आप यहाँ पर pump in कर रहे थे, जिसकी वज़े से ये roots grow कर रही थी और आपका plant भी grow कर रहा था, लेकिन नीचे की तरफ, ये आपका example है babylon empire का, जो की बताता है कि जो आपका hydroponics का system है, ये कोई नया system नहीं है बहुती पुराना system है इसके बाद यहाँ पे अगर आप देखें तो असल में इनको जो पानी वानी की जो इनकी main वो थी पे आता था और इसी तरीके से इसने terrace के हर एक level के उपर पानी को supply करने का सुविधा बनाई हुई थी similarly not only babylon में अगर आप देखें Central America में तो Central America की जो एक tribe है Aztex के नाम से जो Aztex के garden है ये भी बहुत ही famous माने जाते हैं और बहुत ही पुराने example माने जाते हैं with respect to hydroponics जो जो Aztex का time था ये time था लगभग 13th century के आसपास और 13th century में अगर आप देखें इन्होंने काफी जादा invention करके कुछ इस तरीके का system बना लिया था जिसको आज की date में I think recreate करना बहुत ही मुश्किल होगा यहाँ पे इन्होंने क्या किया था इस image को ध्यान से देखिए अगेन ये भी एक image recreate की गई है जो इनके written accounts है उस image उन accounts को use करके तो यहाँ पे क्या है कि ये ये की बीच में पानी है ठीक है और ये जो बीच में आप देख पा रहे है ये जो छोटे-छोटे islands बने हुए है ये असल में man-made islands है ऐसा नहीं है कि ये मिट्टी नीचे तक जाती है ये केवल एक floating मिट्टी है जो की बनाई गई है इसकी सबसे हरानी वाली बात क्या है ये structures man-made है पौदों की roots है वो केवल यहीं तक मिट्टी में है ठीक है इसके नीचे का जो part है वो completely पानी में है same goes for the trees ये जो trees है इनकी जो roots है ये केवल यहीं तक मिट्टी में है इसके नीचे की जो roots है वो completely पानी में जा रही है तो ये Aztecs ने किया था और ये असल में उस time पे इनको बहुत सारी मुसीबतें जहलनी पड़ रही थी, इनके आसपास की जो tribes थी, वो इनको support नहीं कर रही थी, उनके साथ इनकी wars चल रही थी, so they had to do something जिसके चलते ये अपने खाने पीने की विवस्था खुद से कर सकें, तो ये इनका तरीका था उस अस्टेक्स ने क्या किये, इन्होंने rafts को build किया था, of rushes and seeds, lashing the stalks together with tough roots, ठीक है, तो ये इन rafts को कहा जाता था, चिनामपाज, जिसमें की इन्होंने हर तरह की vegetables, flowers, और even पेड़ों को उगाया, ठीक है, और यहाँ पे आप लेख सकते हैं, roots of these plants, pushed down towards a source of water, would grow through the floor of the raft, and down into the water, वो जो raft का floor था, उसके through जाते जाते नीचे पानी में ही उगते थे, ये तो थी आपकी पुरानी approaches, जो कि मैंने आपको बताया कि एक Babylon empire की, और एक Asterix के empire की, या फिर Asterix के time की, अगर modern approach की बात करें, तो असल में जो hydroponics word पहली बार use होना शुरू हुआ, ये time है, University of California के एक scientist Dr. William F. Garrick, इन्होंने सबसे पहले plant nutrition के उपर कुछ laboratory experiments करने शुरू किये, उस time पे इन्होंने सोचा कि क्योंना हम plants को पानी में उगाए, क्योंना हम plants को बिना मिट्टी के उगाए, तो इन्होंने जो nutriculture systems को तयार किया, इसको उस time पे कहा जाने लगा, hydroponics, यानि कि जो आपका plant है, वो असल में पानी में ही उगाया जा रहा है, और इसी चीज़ को आगे बढ़ाते बढ़ाते, जो USA की space agency है NASA, इन्होंने 1990 में एक similar process जिसको कहा जाता है, aeroponics, aeroponics भी almost similar होता है, hydroponics की तरह, इसके बार में हम बात करेंगे, लेकिन इन्होंने aeroponics को भी successfully execute कर दिया था, और इन्होंने सबसे अच्छी बात क्या थी, और सबसे मुश्किल बात, इन्होंने ये पौदे उगाये थे, space में जाकर के, क्योंकि USA उस टाइम पे कई सारे space missions कर रही थी, तो इनको एक ऐसा solution निकालना था, कि जो astronauts हैं, वो space में जाके अपना खाना खुझ स उगा सकें, और उसके base पे, वो वहाँ पे sustainable agriculture कर सके, space में जाके, जो कि ये कर पाये थे, जब ये सब चीजें successfully execute हो चुकी थी, उस time पे लोगों का भरोसा, agriculturalist का भरोसा, even कई सारी industries इस field में आना शुरू हो चुकी थी, यहाँ पे आप left side पे देख सकते हैं, ये वाली image जो है ये असल में Dr. William F. Garrick की है, जो 1920s की है, और ये वाली image right side पे, ये NASA के एक space station की image है, जिसमें की पौदों को space में उगा जा रहा है, and the best part is space में होती है, zero gravity, जिसके बावजूद आप पौदों को यहाँ पे उगा पा रहे हैं, So, ये है बताने का तरीका आपको कि इसका इतिहास क्या है, hydroponics कहां से शुरू हुआ और आज हम कहां तक पहुँच चुके हैं, अगर बात करें, ये hydroponics exactly काम कैसे करता है, देखे, मैंने आपको briefly बताया कि एक तो hydroponics में मिट्टी नहीं होती, फिर मैंने आपको बताया क इसमें आपको पानी से आप plants को उगा सकते हैं, लेकिन क्या वो एक normal पानी होता है, जी नहीं, ऐसा नहीं होता है, और क्या आप इसमें जो आसपास की conditions हैं, उसको control नहीं करना पड़ता है, तो वो भी नहीं है, आपको इसको हर चीज का नियंतरन करना ही पड़ता है, हर एक environmental condition, फिर भले वो temperature हो, फिर भले वो pH का balance हो, ठीक है, फिर भले वो जो पानी है, उसके अंदर कितने nutrients है, उसके अंदर oxygen content कितना है, उसके अंदर क्या fertilizer है, हर चीज का ध्यान आपको रखना पड़ेगा, ये एक तरह का special पानी होगा, जिसको आप इस्तेमाल करेंगे, जिसके थ Hydroponics administer nutrient solutions tailored to the needs of the particular plant being grown, ये भी बड़ी interesting बात है, मान लीजे, आप Hydroponics में खीरा उगाना चाहते हैं, कुकुमबर उगाना चाहते हैं, तो उसके लिए जो पानी इस्तेमाल करेंगे, वो अलग होगा, मान लीजे, आपको टमाटर उगाना है, तो उसके लिए पानी इस्तेमाल भी उगा रही है, तो उसकेस में आपको कुछ different solution का इस्तेमाल करना होगा, same solution का इस्तेमाल आप नहीं कर पाएंगे, तो इसमें depending on the plant आपको अलग लग तरह का nutrient देना होगा, अगर बात करें Hydroponics की तकनीके क्या क्या है, तो देखिए आज की rate में 6 techniques हैं, जो की चलती आ रही हैं, जादा मुश्किल नहीं है, in fact बहुत ही straight forward है, basically हर एक technique में फरक क्या है, कि पानी आप किस माध्यम से दे रहे हैं, आपका method नहीं बदलने वाला, method वही रहेगा, जो आपका main principle है, वही रहेगा कि पौदों को पानी में उगा रहे हैं, लेकिन पानी किस तरीके से administer कर रह हैं, वो बदल जाता है, जिसके चलते 6 अलग-लग techniques बन चुकी हैं, सबसे पहली technique, deep water culture hydroponics, very simply, अगर आप देखें, ये देखिए आपके पौदे हैं, ये एक styrofoam का एक sheet लगी हुई है, इसमें आपने पौदे लगाए हुए हैं, और इनकी यहाँ पे नीचे पानी में इन simple तरीका है, deep water culture hydroponics का, इसकी आप एक और image देख सकते हैं, practically कैसा होता है, कुछ इस तरीकी से देखने को मिलता है, ये आपकी styrofoam की sheet है, जिसमें आपने इस farmer ने ऊपर lettuce उगाई हुई है, और नीचे आपकी roots लटक रही हैं, जो की असल में नीचे पानी में थी, इस पानी लगता है, aeroponics में क्या होता है, अब देखिए, इसको तुलना करके समझे, जो हमारा deep water culture hydroponics था, इसमें जो roots थी, ये directly पानी में लगी हुई थी, लेकिन aeroponics में असल में roots पानी में नहीं लगी होती, ये हवा में ही लटकी होती हैं, arrow यानि की air और ponics यानि की हम जो यहा कर रही हैं, ठीक है, इस पानी के अंदर nutrients डाले हुए हैं, इस पानी के अंदर oxygen डाली हुई है, इसके थुरू ये वाला जो पौदा है यहाँ पे उग रहा है, इसका again example यहाँ पे देख सकते हैं, किस तरीके से plant हवा में ही उग रहे हैं, नीचे इनको किसी तरह का कोई support नह जो चीज है, यह असल में पंजाब में बहुत ही बड़े स्तरपे की गई है, वो भी पेपसी के द्वारा, पेपसी ने पंजाब में contract farming के चलते, कुछ farmers के साथ contract किया हुआ है, अपने बहुत ही famous chips उगाने के लिए, जिनको आप lese के नाम से जानते हैं, तो lese के जो आलू आ जाता है wix system, again कुछ भी difference नहीं है, फरक किवल इतना है कि अब आपकी trays बन गई है, दो, एक उपर की tray बन गई है, और एक नीचे की tray बन गई है, नीचे और उपर की trays हैं, यह connected है wix के द्वारा, और यह wix के through, basically, यहाँ पे आपने air pump डाला, इसमें आपका air stone, यहाँ से air bubbles इस पानी में oxygen आ गई, और इन wix ने इस oxygen वाले पानी को इसमें transfer कर दिया, आपके जो plants हैं, वो यहाँ पे उख पा रहे हैं, so again, है कुछ भी नहीं, बस आपने एक tray की जगा, अब दो trays लगा दी हैं, आपने styrofoam नहीं इस्तेमाल किया, आपने directly पानी जो है, एक tray से दूसर में भीजना शुरू कर दिया, similarly बात करें nutrient film technique system की, तो ये भी कुछ जादा फरक नहीं है, इसमें क्या हुआ, कि आपने यहाँ पे आपके 4-5 पौधे लगे हुए हैं, ठीक है, अब side से आपने क्या किया, side से पानी flow करना शुरू करता है, इस पानी के अंदर nutrients है, इस पानी क stream of continuously flowing nutrient solution, which washes over the ends of the plants root system, जिसके चलते आपके plants असानी से उख जाते हैं, again आपने किया क्या, केवल पानी देने के तरीके को change किया है, जिसकी वज़े से आपकी technique बदल जाती है, या फिर system बदल जाता है, similarly ebb or flow system है, और similarly drip system है, drip system में आप जो normal agriculture में आजकल drip irrigation शुरू हो चुकी ह वैसे ही यहाँ पर drip system शुरू कर दिया है, ebb or flow में भी आप क्या करते हैं, कि ebb or flow यानिकि आप उसको रोकते हैं, फिर flow करवाते हैं, रोकते हैं, flow करवाते हैं, ये चीज़ भी आप कर सकते हैं, again, केवल पानी देने का तरीका आपने change किया है, कितने समय तक देना है, किस plant क देना है, इन सब चीज़ों को change किया है, जिसके चलते टकनीकों के अलग-लग नाम रख दिया गए हैं, लेकिन आपका जो overall principle है, वो नहीं बतला है, तो ये कुछ techniques हैं, जो आपको hydroponics में देखने को मिल जाती हैं, अगर बात करें, इसके lab क्या है, इसके फायदे क्या-क्या हैं, देखें, सबसे पहले तो अगर आप देखें, क्योंकि आप environment को completely customize कर रहे हैं, और more importantly control कर रहे हैं, तो plant growth को आप अपनी मर्जी से accelerate करवा सकते हैं, ठीक है, बहुत ही scientific चीज़ है ये, अगर हम आज भी भारत में बोलते हैं, कि agriculture is a gamble of monsoon, especially Indian agriculture is a gamble of monsoon, क्योंकि आपको नही हैं, आप environment को control कर पा रहे हैं, आप ये पता लगा पा रहे हैं, कितना temperature चाहिए, कितनी pH चाहिए, उसके अनुसार आप उसको आसानी से उगा पा रहे हैं, secondly, इसमें जो आपका root system है, बहुती छोटा root system होता है, normal जो plants हैं, root system बहुत बढ़ा रखते हैं, जिसकी वज़े से, जो plants की maximum energy है, वो असल में roots में चले जाती है, अगर आपका root system छोटा है, तो plant की जो जादा energy है, वो असल में leaf की growth में और stem की growth में जाने की possibility बढ़ जाती है, again, जो आपकी plant की growth है, वो जल्दी होती है, इसके बाद अगर आप देखें, क्योंकि mechanical resistance नहीं होता है, soil का, तो आप आपकी seedlings बहुत जल्दी mature कर सकती है, इसके बाद जो सबसे बड़ा advantage जिसके चलते आज कई सारे लगू उद्योग हैं, जो कि hydroponics में आने की कोशिश कर रहे हैं, वो यही है, कि इन plants को आप कम area में जादा plants उगा सकते हैं, और जादा yield ले सकते हैं, इसकी सबसे अच्छी बात ये भी है कि hydroponics में आप vertical farming भी कर पाते हैं, यानि कि एक के ऊपर एक आप trays को लगाते जाएं और हर tray में आप असानी से plants को उगा सकते हैं, जिसके पास मान लीजे एक एकड़ जमीन नहीं है, जिसके पास मान लीजे आधा एकड़ जमीन है, वो आधे एकड़ में से ऐ ऐसा माना जाता है, वैसे आपको बताऊं अगर टेक्निकली, तो एक एकड़ जमीन में से आप लगभग आठ एकड़ जितनी जो yield है, वो hydroponics के माध्यम से ले सकते हैं, अगर आपने proper plant लगाया हुआ है तो, इसके बाद यही नहीं, जो बिमारियों की दिक्कते आती हैं, जोकि natural environment में आती हैं, वो आपके controlled environment में नहीं आती, क्योंकि ना तो fungus लगती है, ना कोई pest लगती है, provided आपने चीजों को properly control किया हुआ है, उसके बाद hydroponics systems and the unpredictability of growing plants outdoors and in the earth, obviously आपको climate change हो रहा है, मान लीजे weather change हो रहा है, उन सब चीजों की चिंता करने के आवशकता नहीं है अगर बात करें, hydroponics में you can produce much healthier and high quality fruits and vegetables, आज कल आपने देखा होगा, जो आप सबजियां और फल खा रहे हैं, इसमें नहीं मालुम की कौन से कौन से fertilizer हैं, कौन से कौन से nutrients हैं, जो की डले हुए हैं, लेकिन hydroponics case में, क्योंकि आप खुद उस पानी को control कर पा रहे हैं, आप पेसिटर्ट का इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं, तो obviously, जो आप फल और सब्जी खा रहे हैं, वो काफी जादा healthy होगी, काफी जादा nutritious भी हो सकती हैं, finally, क्योंकि hydroponics को आप indoor growing के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, इसके चलते आप plants को पूरा साल उगा सकते हैं, यानि कि ना तो लेवल पे इस्तेमाल कर भी रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि इसकी केवल advantages ही हैं, इसके कुछ-कुछ disadvantages भी हैं, obviously, सबसे पहले तो खर्चा, जो normal field में खर्चा आएगा, उससे कई जादा खर्चा आपको hydroponics में लगाना पड़ेगा, क्योंकि जब आप environment को control करेंगे, तो obviously, आप अपने कमरों में AC लगवाएंगे, उसके बाद आप जो पानी लेकर आएंगे, वो कोई आम पानी नहीं है, को एक nutrient rich वाला पानी है, ठीक है, अगर आप उसके दान देखना चाहते हैं, तो Amazon पर जाके देख भी सकते हैं, hydroponics solution के जो पानी है, वो काफी महंगा आता है, उसके बाद हर तरह की चीज, जो आपको lighting देनी है, क्योंकि sunlight नहीं है, अलग तरह की lights आती है, जिसमें कि आपको make sure करना है कि कौनसी कौनसी wavelength of light plants को मिल रही है, यह सब चीजें काफी महंगी आती हैं, secondly hydroponics काफी ज़्यादा scientific है, तो जो इंसान ज़्यादा पड़ा लिखा नहीं है, ज़्यादा जानकार नहीं, ज़्यादा जागरुक नहीं है, वो hydroponics को नहीं शुरू कर पाएगा, उसको इस चीज की हमेशा चिंता लगी रहेगी, कि अगर कुछ इधर उदर हो गया, और मान लिजे मुझे नहीं मालुम, तो उस case में उसको ठीक नहीं कर Similarly, क्यूंकि hydroponics में हमने बताया कि वैसे तो root system छोटे होते हैं, तो ये अच्छी बात है, लेकिन इसकी एक problem भी है, कि इसमें आप ऐसा नहीं कि जो plant चाहें उसको उगा सकते हैं, यानि कि केवल वही plants जिनका की root system छोटा होने के बावजूद भी वो उपर के systems को support कर तो ऐसा नहीं कि आप चाहें कि हम hydroponics में तर्बूज होगाना चाहते हैं, तो वो possibility नहीं है, क्योंकि वो वाला method ही hydroponics में available नहीं है, या फिर आप कहें कि मैं केला होगाना चाहता हूँ hydroponics में, तो जी नहीं, ऐसी चीज़ें बहुत ही कम देखने को मिली हैं, क्योंकि उस case में आपका जो root है वो काफी heavy होता है, और heavy root ही उस तरह के fruit को जनम दे पाता है, तो ये चीज़ें कई सारी limitations हैं, जो कि hydroponics में आप नहीं कर पाते हैं, क्योंकि जो heavy fruiting हैं, उसमें आपको बहुत जादा elaborate support चाहिए, और बहुत जादा अच्छा nutrient solution चाहिए, तो ऐसी चीज़ें hydroponics में अभी तक नहीं आई हैं, तो ये कुछ disadvantages हैं, जो कि hydroponics की आपको मालूम होनी चाहिए, फिलहाल हम वीडियो में इतना ही रखते हैं, लेकिन आप हमें comment section ने बताइए कि क्या आपको लगता है hydroponics agriculture का future है, और क्या आपको लगता है सरकार को इसमें स्तर पे लागू करने की कोशिश करनी चाहिए, इसी के साथ आप से लेता हूँ विदा, thank you for listening, stay tuned and stay safe.